ज़िंदगी का पूरा मज़ा लेने वाली स्लाइड आ गई है सर?
जी सर।
जी। अब देखिए, वही वही पॉइंट पे हम थोड़ा सा आगे बढ़े। ज़िंदगी का मज़ा आप सब लेना चाहते हैं। खूब पैसा चाहिए साहब, खूब बैंक बैलेंस चाहिए, करोड़ों रुपए चाहिए, कार चाहिए, बंगला चाहिए, भले बंगले की छत पे चढ़ने के लिए टांगों में ताकत ना हो। मैं आप लोगों के साथ जुड़ा, Nutricharge प्रोडक्ट लेना शुरू हुआ, Nutricharge मैन या विटामिन मिनरल के किसी भी स्रोत से लेना शुरू हुआ। अब शायद मेरे को ऐसा लगता है कि मैं अब हिचकता नहीं हूँ कि मुझे अगर चार बारी भी छत पे चढ़ना पड़े तो मुझे कोई समस्या नहीं है। पाँच किलोमीटर भी अगर मेरा परिवार का हमें सैर करनी है तो मैं नहीं थकूँगा। और मतलब अट्ठावन वर्ष होने के बाद भी मैं दोनों हाथों में दो बाल्टी उठा के चल सकता हूँ। क्या खुशी के लिए ये चीज़ें ज़रूरी नहीं है कि मैं बैठ के ये सेशन ले रहा हूँ, लेट के नहीं ले रहा हूँ? क्या ये क्षमता आपको ज़रूरी नहीं है कि परिवार के साथ आप घूमने जा सकें, वहाँ पे जाके केवल बेंच पे ना बैठ जाएँ? बीच पे अगर पाँच किलोमीटर, चार किलोमीटर आपका परिवार चलना चाहे तो आपकी टांगों में जो क्षमता हो। क्या ये खुशी के लिए ज़रूरी नहीं है? और इसके लिए एक शब्द आज आप इस सेशन से अगर कुछ भी लेके ना जाएँ तो मैं बुरा नहीं मानूँगा, लेकिन अगर एक शब्द लेके नहीं गए तो मुझे दुख होगा कि आपने ये सेशन अटेंड किया ना किया बराबर हो गया। और वो शब्द है मसल्स। मसल्स ही आपका सही धन है। मसल्स हैं तो आप युवा हैं, आपकी डेट ऑफ़ बर्थ से कोई अंतर नहीं पड़ता। आपकी अगर मसल्स चली गई हैं तो आप जवानी में बूढ़े हैं, और अगर आपकी मसल्स हैं तो आप बुढ़ापे में जवान हैं। इस चीज़ को आप पकड़ लीजिए। लेकिन मसल्स को बचा के रखना हाथ में रेत को भर के रखने जैसा है मुट्ठी में, बड़ा कठिन काम है। क्या कठिनाई बताता हूँ। ये देखिए कदम सर, ये पिछले सेशन में नहीं दिखाया था, आज आपकी टीम को ये टूल दे दे रहा हूँ जिससे कोई भी टारगेट आपकी टीम पूरा कर सकती है।
Thank you sir, thank you very much.
मेरा निवेदन है जितने लीडर साथी बैठे हैं कम से कम वो इस स्लाइड का फोटो उठा ले। मैं दो मिनट में समझा दूँगा, इंग्लिश में समझा दूँगा, हिंदी में समझा दूँगा, चित्र से समझा दूँगा, जिसकी जैसी स्थिति है वो समझ ले।
जी सर।
पहले फोटो उठा ले, मेरे समझ से ले लिया होगा, नहीं तो जो लीडर साथी ले लें वो अपने ग्रुप में सर्कुलेट कर दें। कदम सर, ये आपकी जानकारी के लिए बता दूँ कि ये भारत का नहीं विश्व का सबसे शक्तिशाली साइंटिफिक जर्नल है, जिसका नाम लेके कस्में खाई जा सकती हैं।
हाँ सर।
जैसे हम बाइबल पे हाथ रख के या गीता पे हाथ रख के या कुरान पे हाथ रख के बोलते हैं, लैंसेट डॉक्टर्स के लिए उतना ही शक्तिशाली, पवित्र तो मैं नहीं कहूँगा लेकिन विज्ञान है, उतना शक्तिशाली जर्नल है। इससे ज्यादा बड़ा जर्नल ताकतवर नहीं है। ये बोल देता है तो पलट जाती हैं धारणाएँ। लैंसेट हमें क्या समझा रहा है, मैं सरल भाषा में भी समझाऊँगा, पहले इंग्लिश में नीचे लिखा है, जिनको ज्ञान है वो इंग्लिश में पढ़ लें। लैंसेट कहता है कि ज्यों ज्यों हमारी उम्र बढ़ती है हमारे शरीर से तीन चीजें चोरी हो जाती है। और ये पूरे कोविड काल में सर मैंने गहन अध्ययन करने से मेरे हाथ ये लगा हीरा। मेरे दिल में तो था कि ऐसा होता है, पर मेरे पास सिद्धांतिक रूप से कोई उसका एविडेंस नहीं था। आज मैं एविडेंस लेके आपकी सभा में हाजिर हुआ हूँ। लैंसेट कहता है तीन चीजें चोरी होती हैं। पहली, मसल्स की मात्रा।
दूसरी, मसल्स की शक्ति, मतलब आप वैसे के वैसे दिखते हैं, मसल्स भी हैं, लेकिन शक्ति जैसे 20 वर्ष की उम्र में अगर आपके पास 35% मसल्स हैं और 40 में भी आपने व्यायाम करके कुछ कसरत करके उतनी ही प्रतिशत मसल रखी, फिर भी 20 वाले की मसल्स की ताकत आपसे ज्यादा रहेगी, क्योंकि चोरी हो रही है मसल्स की शक्ति की, ताकत की। और तीसरी चोरी हो रही है मसल्स की क्वालिटी की। ये इतना गहन विज्ञान है इसमें कि उतना जानने की आवश्यकता शायद इस ग्रुप को नहीं है, लेकिन अगर आप सरल हृदय से इसको मान लेंगे तो आज से आपका जीवन पलट गया, आज से आपका बिजनेस भी पलट गया, हर टारगेट छोटा हो जाएगा। सिर्फ मेरा निवेदन है कि आप दिल से सुने इस स्लाइड को, दिमाग से ना सुने तो भी काम हो जाएगा। जिनको साइंस नहीं आती, नहीं समझनी, मैं चित्र से समझा दूँगा। लेकिन फिर हमें पता क्यों नहीं चलता? देखिए, आपकी जेब से पांच रुपए का सिक्का गिर जाए, आपको पांच मिनट में पता लग जाता है जेब खाली हो गई। हमारे शरीर से तीन तीन चीजें चोरी हो रही है, हमें पता नहीं चल रहा कि मसल चोरी हो रही है। इसलिए नहीं चलता कि चोर इतना चतुर है कि जो एक चीज चुराता है उसकी जगह सोना चुराए, उसकी जगह लोहा रख देता है कि आपको पता तभी चले जब आप घर जाके खोले, नहीं तो रास्ते में थैला तो भारी दिख रहा है। वो लोहा है आपके शरीर में बॉडी फैट भर देती है नेचर, और आपको कोई प्रयास नहीं करना, आराम से बैठिए अपने सोफा पे, धीरे से कब मसल्स चली जाएंगी और कब आप मुटिया जाइएगा आपको पता भी नहीं चलेगा। और वही कारण है कि आप लेट के ये सेशन देख रहे हैं, बैठ नहीं पा रहे हैं, थक गए हैं। वही कारण है कि आप ऐसे नहीं दिख रहे हैं और इस प्रकार आपका तोंदवा थोड़ा सा निकल रहा है। मैं क्षमा चाहता हूं, थोड़ी बिहारी, थोड़ी यूपी की भाषा में मैं आपको थोड़ा गुदगुदा रहा हूं। अब मैं सरलता से बता दूं, जिन लोगों को ना हिंदी समझ आई, ना अंग्रेजी समझ आई, ना साइंस चाहिए, ये चित्र देख लिया और मान लिया तो जीवन पलट जाएगा। ये व्यक्ति जो दिख रहा है आपको, ये वही व्यक्ति है। क्या अंतर आ गया? मसल्स की मात्रा घट गई, ताकत घट गई, क्वालिटी घट गई और ऐसा हो गया। इस व्यक्ति को कोई रोग नहीं होगा, इसकी 90% संभावना है कि इसे हृदय रोग नहीं होगा, इसको कोई नपुंसकता नहीं होगी, इसको जीवन में कभी इसकी पत्नी डॉक्टर साहब के पास जाके नहीं बोलेगी कि डॉक्टर साहब ये आजकल थक जाते हैं, कहना वो ये चाह रही है नपुंसक हो गया है, क्षमा चाह रहा हूं इस भाषा के लिए। लेकिन इस व्यक्ति को हृदय रोग नहीं होगा, इस व्यक्ति को शायद ब्लड प्रेशर भी नहीं होगा, अगर ये थोड़ा ध्यान कर लेगा तो मानसिक रोग भी नहीं होंगे। हाँ, व्यायाम का कोई औचित्य, कोई उसका कोई मेरे पास सब्स्टिट्यूट नहीं है, व्यायाम तो आपको करना पड़ेगा, लेकिन व्यायाम करके ही तो ऐसा शरीर है, पोषण और व्यायाम से ही यह शरीर है। पोषण व्यायाम के साथ ध्यान भी कर लेंगे तो पूर्णतः जीवन कब्जे में आ जाएगा। अपना अपना रास्ता ढूंढिए। लेकिन यहां मैं न्यूट्रिशन पे बोलने के लिए बुलाया गया हूं, तो एक ही स्लाइड से मैं आपको बता दे रहा हूं कि जीवन कैसे पलटना है। एक ही स्लाइड से बता दे रहा हूं कि आप स्वयं कैसे युवा रह सकते हैं। 80 वर्ष की उम्र में भी, जैसे अमिताभ जी आज तन के खड़े होके कौन बनेगा करोड़पति कर रहे हैं, आप तन के खड़े हुए मिलेंगे मुझे, नहीं तो बाकी लोग 80 वर्ष की उम्र, उम्र में पता नहीं कैसे मिलेंगे, मिलेंगे भी कि नहीं मिलेंगे मालूम नहीं। ये लैंसेट दुनिया का सबसे श्रेष्ठ जर्नल ने में एक लाइन में करोड़ों रुपए की बात समझा दी। और बहुत सारी बातें हैं। अगर ये मसल्स नहीं बचाएंगे, फैट बढ़ने दिया, तो डायबिटीज से आपको कोई नहीं बचा सकेगा।
पचास करोड़ लोगों में सोलह करोड़ लोग ऑलरेडी इसकी चपेट में आ चुके हैं, पलटती नहीं है। जिस लड़के से मैं सुबह बात करता था, पैंतीस वर्ष का है, मेरा बड़ा प्रिय है, लेकिन उसको डायबिटीज़ है। क्या करूँ? उसकी माँ को भी डायबिटीज़ है। क्या करूँ? कैसे बचाऊं? जिस मित्र के घर कल गया था, उनको भी डायबिटीज़ है। करोड़पति है, लेकिन डायबिटीज़ है। क्या करूँ? कैसे बचाऊं? मेरे को स्वयं को हाई ब्लड प्रेशर है, क्योंकि तब तक मैं Nutricharge में नहीं आया था, छह हज़ार कदम नहीं चलता था, सीढ़ियाँ नहीं चढ़ता था, पोषण का ज्ञान नहीं आया था। जानकारी बहुत थी, लेकिन ज्ञान और जानकारी में अंतर है कि ज्ञान हम अपना के अपने जीवन में भी धार लेते हैं, जानकारी हम सिर्फ़ आ, बता दे यार, बता दे, जो बताना बता दे, उसके लिए ले लेते हैं। हृदय रोग नहीं होगा अगर आप ये सब बातें मान लेंगे, मसल्स बचा लेंगे, पीठ नहीं दुखेगी आपकी, टांगे घुटने नहीं दुखेंगे अगर आपने मसल्स बचा ली और थोड़ा व्यायाम और ध्यान कर लिया। इतना सा है, वो कहते हैं ना, दो शब्दों की कहानी है साहब। ये देखिए वो आंकड़े जो मैं दिखा रहा था, आप फ़ोटो उठा लें, जिनको जिनको प्रूफ चाहिए वो फ़ोटो उठा लें। बहुत दिनों की, महीनों की मेहनत से निकाली है, आपको मैं दे दे रहा हूँ भेंट स्वरूप। कदम सर और गोयनका सर की टीम को सल्यूट करते हुए दे रहा हूँ कि आप ही शायद, मेरे को अगर गलत नहीं हूँ तो गोयनका सर की टीम ही सबसे ज़्यादा प्रोडक्ट बेचा करती थी। और मैं उनको पिछली बार कलकत्ता में मिला था तो मैंने कहा सर जब तक आप इस पे हाथ नहीं रखेंगे प्रोडक्ट आगे नहीं जाएगा। कदम सर आप उनके क्या कहते हैं ना, बिछड़े हुए भाई हैं पिछले जन्म के, तो दोनों भाइयों को मेरा अपील है कि आप ही शायद RCM को इस रास्ते पे लाएँगे। और ये देखिए, मैं आपको सिर्फ़ झलक दिखला जा, मैं दिखला रहा हूँ कि वैज्ञानिक ये बोलते हैं कि सर लंबा चाहते हो जीवन और स्वस्थ तो बिना मसल्स के तो पॉसिबल नहीं है। दो चीज़ों के बिना नहीं है। वो शायद बॉल आपने कहा गिर जाती है वापस आती है, दोस्तों के बिना भी संभव नहीं है और मसल्स के बिना भी संभव नहीं है, परिवार के बिना भी संभव नहीं है। शायद तीन बॉलें हैं। आम लोगों की अपेक्षा अगर आपको बेटर जीना है, लंबा जीना है, क्वालिटेटिव लाइफ चाहिए, तो दो ही तरीके हैं। एक तो प्रोटीन खाइए साहब, भरपूर खाइए और व्यायाम करिए। देखिए सर, पहले दिन से मैं आपको 250 सीढ़ी ज्ञान बांट रहा हूं, मैं खुद नहीं चढ़ पाया। मैं बहत्तर सीढ़ी रोज चढ़ रहा था, अब मैं 144 सीढ़ी तक आ गया हूं। 6000 कदम पहले नहीं चलता था, अब मेरा एनुअल एवरेज 8600 कदम है, जो थोड़ा सा घट गया है ये लॉकडाउन में। बाहर नहीं जाने पाता हूँ, घर वालों को डर लगता है कि अट्ठावन वर्ष के हो गए, क्या हो जाएगा, तो थोड़ा उतना नहीं चल पाता हूँ, लेकिन फिर भी 8600 कदम का मेरा औसत है। और प्रोटीन के लिए जिस चीज पे मैं हृदय से विश्वास कर गया हूं वो आपको दिखा रहा हूं। Nutricharge cocoa product, Nutricharge strawberry product, मैं आपको क्या दिखा रहा हूं, आप ही के प्रोडक्ट है। भारत में मुझे भी कहीं से चाहिए तो आप ही के पास आना पड़ता है। RCM की पीयूसी से ही मुझे भी मिलेगा, आपको भी मिलेगा। और इसमें अमेरिका का वो प्रोटीन है ड्यूपो का, जो विश्व में सर्वश्रेष्ठ प्रोटीन है। सोया प्रोटीन इससे बेटर बनता नहीं है। अमेरिका के राष्ट्रपति को भी अगर सोया प्रोटीन खाना है तो इससे बेटर प्रोटीन उपलब्ध नहीं है, भले वो Nutricharge के रूप में खाएँ या ड्यूपो का प्रोटीन किसी भी ब्रांड के रूप में खाएँ। और ये अगर आप लेंगे और व्यायाम करेंगे तो बताने की जरूरत नहीं है, मसल्स बनेंगी, बची रहेंगी। और काढ़ा आप पी लेंगे तो बहुत ही बेहतर है, नहीं भी पिएंगे, आपने Nutricharge मैन या वुमेन लिया और साथ में प्रोडाइट भी लिया है पर्याप्त मात्रा में, तो रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ी रहेगी।
और एक चीज और बता देता हूं कि ओवरऑल आप हृदय रोगी नहीं होंगे, लंबी उम्र पाएंगे। एक चीज और बता दूं कि केवल आरसीएम जैसी दीवानी कंपनियां ही प्रोटीन के साथ आपको छह लाख रुपए किलो का केसर या एक हजार रुपए किलो का पिस्ता डाल के खिला सकती है, या फ्रांस से स्ट्रॉबेरी ला के या बेल्जियम से कोकोआ ला के खिला सकती है। और आप कौन सा भी नाश्ता कर लीजिए, मैंने तो सब ट्राई कर लिए साहब, तोंद जाती ही नहीं, जाती नहीं। क्यों? क्योंकि हमारे नाश्ते में प्रोटीन जिसमें है, जैसे अंडे में भरपूर है, लेकिन उसमें सत्रह ग्राम फैट है। या तो आप अंडे खाइए, आपको अलग से प्रोटीन लेने की आवश्यकता शायद नहीं रहेगी अगर आप शाकाहारी नहीं है, लेकिन फिर तैयार हो जाइए, कोई ना कोई रास्ता आपको ढूंढना पड़ेगा जो इसमें तीन सौ कैलोरी दो अंडे से मिल गई उसको जलाने का। अंदाजा के लिए बता दूं कि आपको एक घंटा चलिएगा तो शायद डेढ़ सौ कैलोरी जलती है पौना घंटा में, तो यानी डेढ़ घंटा पैदल चलिए तो तीन सौ कैलोरी जलेगी, नहीं चलेंगे तो इसमें जो सत्रह ग्राम फैट है वो कोलेस्ट्रॉल युक्त है और हृदय रोगी बना देगी। लेकिन अगर मैं Nutricharge पीवीएमएफ नाश्ता लेता हूं तो पंद्रह ग्राम प्रोटीन के लिए मेरे को केवल ढाई ग्राम ही फैट मिल रहा है और केवल सौ कैलोरी मिल रही है, ये फायदा है। बिना कैलोरी के प्रोटीन चाहिए तो इस पे आइए। दूसरी बात और बता देता हूं, प्रोटीन के नाम पे भरपूर धोखा भारत में होता है। ये तीनों कंपनियां जो सामने दिख रही हैं शायद धोखा नहीं देती, प्रोटीन देती हैं पर फिर उसके पैसे भी लेती हैं। छियानवे रुपए प्रतिदिन के आपसे हर न्यूट्रीलाइट मांग रही है एमवे, एक सौ नौ रुपए प्रतिदिन के प्रोटीन सोलह ग्राम देने के आपसे हर्बा लाइफ मांग रही है, और बहत्तर रुपए वेस्टीज भी मांग रही है। मैं इनको, मेरे को किसी भी कंपनी की बुराई नहीं करनी, तीनों प्रोटीन दे रही हैं इसलिए पैसे मांग रही हैं, और जो आपको सस्ते में दे रहे हैं कि साहब प्रोटीन दे रहे हैं वो आपको धोखा दे रहे हैं, कुछ नहीं है। आप अमूल का पनीर भी खरीद लाइए, और आज आप ऐसा करिए, खरीदिए मत, जाइए दुकान तक तो जाइए, जाके पनीर का पैकेट तो उठाइए, उस पर देखिए तो सही कितने प्रतिशत प्रोटीन है। पनीर में भी बीस प्रतिशत है, ये अमूल का दोष नहीं है, पनीर में होता ही इतना है। तो बाकी अस्सी प्रतिशत क्या है भाई? फैट है, कार्बोहाइड्रेट है। तो अगर उच्च प्रोटीन चाहिए लेकिन कैलोरीज नहीं चाहिए, फैट नहीं चाहिए, तो ये प्रोडक्ट है आरसीएम का, जो केवल पचास चौपन रुपए, इसका शायद चौपन रुपए अब एमआरपी हो गया है, लेकिन जय आरसीएम बोलते नौ रुपए घट जाता है तो पैंतालीस रुपए या चालीस रुपए रह जाता है। इसमें आपको पंद्रह ग्राम अमेरिका का, ड्यूपों का, विश्व का सर्वश्रेष्ठ प्रोटीन मिलता है। अगर आप सोयाबीन की बड़ियां या कोई और प्रोटीन का आधारित प्रोडक्ट लेने की कोशिश करेंगे तो उसमें मिलावट मिलेगी। आप केवल एक काम करिए, प्रोटीन का कोई प्रोडक्ट बोलता है, पलटिए, उसमें देखिए परसेंटेज प्रोटीन कितना है, पिचहत्तर परसेंट प्रोटीन मिल जाए तो Nutricharge कोकोआ मेरे को वापस कर दीजिए, पैसे मुझसे ले जाइए। नहीं पाएंगे इन, और जिसमें मिलेगा वो इस दाम में नहीं पाएंगे। जैसे अभी इन दोनों में मिल रहा है, बिल्कुल है प्रोटीन साहब, बराबर है, लेकिन छियानवे रुपए मांग रहा है, एक सौ नौ रुपए मांग रहा है। एक बात और बता दूं, फाइबर मांगेंगे तो अलग से पैसे मांगेगा, प्रीबायोटिक मांगेंगे तो अलग से पैसे मांगेगा। आपके Nutricharge कोकोआ प्रोडक्ट में और स्ट्रॉबेरी में पहले से है। कोकोआ तो आपका नाम ही नहीं है, केवल बेल्जियम का कोकोआ डाला इसलिए इसको लेता हूं कि हृदय रोग से भी रक्षा करता है। या अगर आप स्ट्रॉबेरी पाउडर वाला युक्त लेंगी या लेंगे तो उसमें आपको एंटीऑक्सीडेंट्स का सुख मिलता है, जो एक स्ट्रॉबेरी मतलब दूसरा या तीसरा सबसे समृद्ध फ्रूट है जिसमें एंटीऑक्सीडेंट होते हैं। सीजन आए तो जरूर खाया कीजिए, लेकिन साल भर खाना है तो Nutricharge स्ट्रॉबेरी प्रोडक्ट लीजिए। केसर पिस्ता केवल और केवल Nutricharge ही आपको ओरिजिनल पिस्ता पाउडर और ओरिजिनल केसर डाल के देगा, बाकी लोगों की गारंटी मैं नहीं ले सकता। भारत में सत्तर सत्तर, देखिए अभी भारत की टॉप फाइव कंपनीज के शहद के नमूने फेल हुए और उसमें मिलाया क्या हुआ था, आप जो शहद समझ के बड़े प्यार से अपने बच्चे को खिला रहे थे उसमें शक्कर का घोल मिलाया हुआ था। इस तरह की मिलावट अभी मैं आपको एक प्रोडक्ट दिखाता हूं, उसमें आपको सिद्ध करूंगा कि होती है और डंके की चोट पे होती है। तो ये RCM में नहीं मिलेगी और ये प्रोडक्ट आपकी मसल्स बचा के आपकी जान बचा सकता है। जो हमने आज बात करी कि साहब ये आ, ये इस प्रकार आप मतलब अपना जीवन बचा सकते हैं, बात मैं सिद्ध दे रहा हूं आपको। चलिए आज एक दो नए प्रोडक्ट्स, क्योंकि मेरे को कदम साहब ने विशेष तौर पे कहा था कि सर नए प्रोडक्ट्स हमारी टीम को पढ़ाइए, जिन नए मतलब प्रोडक्ट्स तो पहले के हैं, पिछली बार नहीं लिए थे, उन पे लिए चलता हूँ। दोबारा से शेयर स्क्रीन करता हूँ और सबसे पहले वो प्रोडक्ट लेता हूँ जिसने मेरे को बचाया। और जी हाँ, वो प्रोडक्ट है Nutricharge BJ. आपसे मैं आ, मतलब मेरे को भी थोड़ा तकलीफ था तो मेरे को इसमें बहुत मदद मिली है Nutricharge BJ से। क्या होता है, घुटने की दर्द क्यों होती है, अगले पाँच सात दस मिनट में मैं आपको समझाने की चेष्टा करता हूँ। नौ बज के सात मिनट हुए, नौ नौ सत्रह से पंद्रह से सत्रह के बीच में चेष्टा करूंगा कि मैं आपको समझाऊं होता क्या है, घुटने दुखते क्यों हैं। ये सामने आपको एक जॉइंट का फोटो दिख रहा है, ऊपर की हड्डी है, नीचे की हड्डी है, है ना, बीच में कुछ थोड़ा मसाला है और ये हड्डियां आपस में जुड़ी हुई हैं। यही आपका घुटने का जोड़ है और यही दुखता है। कारण, पहली बात, ये हड्डियां जो हैं इसकी हालत दिखाता हूं आपको। अच्छा, पहली बात आपको और बता दूं, यहाँ कोई रोग वैसा नहीं हुआ है कि आपको कोई छोटी सी उम्र में लग गया रोग, मतलब आपको कोई बाहरी रोग, कोई बाहरी जंतु घुस गया, कोई जीवाणु घुस गए, ऐसा कुछ रोग नहीं है। इनके केवल घुटने दुखते हैं। दरअसल वो जैसे पेंसिल का रबड़ इस्तेमाल करने से घिस जाता है, ऐसे घुटने अत्यधिक इस्तेमाल से या खराब जीवन शैली से घिस जाते हैं। क्यों घिस जाते हैं? देखिए, पोषण की कमी से। ये जो सामने आपको जाली दिख रही है, दरअसल हमने आपके घुटने की हड्डी का फोटो ले लिया और माइक्रोस्कोप से आपको दिखा रहे हैं। ये जो पहलवान इधर हैं या महिला जो इधर जिनकी हड्डी दिख रही है, ये मस्त हड्डी है साहब। ऐसी हड्डी अगर आपकी टांग में है, आपको कोई घुटने वुटने का दर्द नहीं होगा, आपकी पीठ भी नहीं दुखने वाली है। और ये जो इधर है, हाँ क्या महीन महीन रह गए, बिल्कुल एकदम महीन झिल्ली जैसी जाली बन गई, मतलब इसमें से माल चोरी हो गया साहब, खोखली हो चुकी है, दिख रही है हड्डी तो दम नहीं है, जोर से सर पे मारेंगे तो फूट जाएगी। मतलब ये ये कारण है घुटने दुखने का कि पहला कारण कि आपकी हड्डियां खोखली हो रही हैं। और महिलाएं विशेषता सुने, क्योंकि जैसे ही आपकी माहवारी थमी, आपकी हड्डियां पेशाब के रास्ते कैल्शियम, फास्फोरस, मैग्नीशियम शरीर से तेजी से बाहर जाता है और हड्डियां खोखली होने लगती हैं। दुर्भाग्यवश आपको थोड़ा थकान महसूस होने से आप चलना फिरना छोड़ देती हैं, तो और हड्डियों को एक्सरसाइज ना मिलने से वो और कमजोर हो जाती हैं, पर्याप्त कैल्शियम ना मिलने से और खोखली होती जाती हैं।
और मसल्स भी ना रहें तो तो जय ही राम हो गया, बिल्कुल जय RCM बोलते हैं ना आप जैसे, तो ना तो मसल्स बची ना हड्डियाँ, चलेंगे कैसे? ये समस्या है। इसलिए आपके घुटने दुखते हैं, घुटने अकड़ जाते हैं, सीढ़ियाँ नहीं चढ़ पाते हैं। अब देखिए चार चीजें होती हैं, अब उंगली पे गिन लीजिए। पहला, ये जो दोनों टांगों की हड्डियाँ हैं बड़ी बड़ी, एक दूसरे से लड़े नहीं, इसलिए बीच में कार्टिलेज होती है। कैसे समझाऊं, घर में जैसे बाप और बेटा नहीं लड़े तो घर में इसलिए माँ होती है, बाप को समझाती है डांटो मत बड़ा हो गया है, बेटे को समझाती है तेरे बाप हैं। तो यही काम यहाँ कार्टिलेज करती है। ये बीच में रबड़ जैसी होती है दो हड्डियों के बीच में, और ये बीच में है इसलिए दोनों हड्डियाँ एक दूसरे से टकराती नहीं, रगड़ती नहीं। अब यहाँ आपको दिख रहा है साफ कि किसी कारण से ये कार्टिलेज घिस गई है, क्षतिग्रस्त हो गई है। अब हड्डियाँ एक दूसरे का हालचाल पूछ रही हैं। अब माँ घर नहीं होगी तो बाप बेटा तो लड़ेंगे, एक आधा झापड़ भी पड़ जाएगा बच्चे को। तो यहाँ पे माँ कौन है? कार्टिलेज। और कार्टिलेज आपकी घिस गई। अब Nutricharge से पोषण से हमको ये माँ को वापस लाना है, यानी कार्टिलेज वापस लानी है। दूसरा, घुटने के जोड़ों में थोड़ा द्रव्य होता है, है ना, द्रव्य। जैसे कैसे बोलूं सर, आपका स्कूटर के अंदर वो जो पहले पुराने वो होते थे ना, क्या शॉक एब्जॉर्बर, वो कई बार वो खटखट करता था स्कूटर, तो मैकेनिक बोलता था साहब इसका तेल निकल गया, दोबारा भर देता हूँ तो शॉक एब्जॉर्बर ठीक हो जाएगा। ऐसे ही आपके घुटने में तेल तो नहीं, पर एक द्रव्य है जो आपका घुटने के झटके को मतलब सोख लेता है और आपको तकलीफ नहीं होती। अब ये इधर देखिए साहब, आपने पोषण का ध्यान नहीं रखा, घुटने का ध्यान नहीं रखा, न्यूट्रिशन ठीक से नहीं लिया, और उम्र भी बढ़ रही है, तो ये द्रव्य घटने लगता है। अब सूखा हुआ मामला ऐसा, जैसे कि अब कैसे बोलूं, जैसे आपके धन खत्म हो जाए तो कैसे चिड़चिड़े हो जाते हैं हम, तो ये दोनों हड्डियाँ चिड़चिड़ी हो गई, इनके ऊपर से द्रव्य घट गया। आप तो बात बात पे झगड़ा होना है आपस में और आपको दुखी होना है। और तीसरा जो समस्या है कि जब ये ये देखिए, अब ये एक्चुअल एक्सरे से पढ़ा दे रहा हूं, ये कोई दिखावट नहीं है, ये ऐसा सामान्य घुटना है। ये देखो एक्सरे में दोनों हड्डियों के बीच में ये जादू की स्पेस क्यों दिख रही है? अरे ये क्या माल भरा है बीच में भाई, जो हड्डियों के बीच में जगह है, हड्डी तो हड्डी से जुड़ी रहनी चाहिए ना। नहीं, यहीं पे वो कार्टिलेज है जो एक्सरे में नहीं आती, यहीं पे वो द्रव है जो एक्सरे में नहीं दिखता। अगर आपका घुटना ऐसा रहा है एक्सरे में तो झमा झमा मामा साहब दौड़िए फिरिए, मजे, आपको कोई समस्या नहीं, आप यो हैं, खेलिए कूदिए नृत्य करिए, जो करना करिए, बैडमिंटन खेलिए, स्पोर्ट्स करिए, नृत्य करिए, डांस करिए, जो करना करिए, आप सब कर सकते हैं, सीढ़ियां भी चढ़िए। और अगर ये हड्डियों में नजदीकी बढ़ गई है, यानी बीच की कार्टिलेज थोड़ी सी घिस गई है, बीच का द्रव्य थोड़ा सा घट गया है, अब ये नजदीकियां आपके लिए भारी पड़ रही हैं, क्योंकि ये दोनों हड्डियां इतनी मित्रवत नहीं है, वो आपस में इतना प्रेम प्यार नहीं है, उनके बॉर्डर पे झगड़ा हो रहा है इनके। अब इनके बॉर्डर पे झगड़ा होगा तो दर्द तो आप ही को होने वाली है सर। तो ये तीसरी चीज है। और चौथा ये है कि आपकी हड्डियां भुरभुरी हो जाती हैं, तो हड्डियां भी बाहर नहीं सह रही, यानी कि भाई अब क्या बोलूं, जय RCM हो गया आपके घुटने का। अब दूसरा रास्ता यह है साहब कि बहुत सारे लोग बेचारे हार मान जाते हैं और ये घुटने का ऑपरेशन करा बैठते हैं। बड़ा भयानक ऑपरेशन है सर।
मतलब आपने घर में अगर कभी गाजर छीली होती है तो गृहिणी क्या करती है कि ऊपर से गाजर की मुंडी को है ना ऐसे करके काट देती है। तो घुटने के जोड़ के ऑपरेशन में आपकी घुटने की हड्डियों को जैसे कोई गाजर के ऊपर से यूँ गाजर काट दे, मूली के ऊपर से यूँ मूली काट दे, ऐसे काट के फेंक दिया जाता है। तो फिर चलेंगे कैसे? अब उस जगह पे जहाँ पे वो जॉइंट था, उस जगह पे एक लोहे का जॉइंट फिट कर दिया, स्क्रू लगा के। जाइए मजे कीजिए, अगले दस साल आप खूब ऐश कीजिए। पर लेकिन अगर आपका पचास वर्ष की उम्र में हो गया ऑपरेशन, अगले दस वर्ष में आप साठ के हो गए, अब साठ वर्ष में वो <laughs> जॉइंट जो है लोहे का, वो नमस्कार कह देता, बोले सर मेरे बहुत साल हो गए, अब मैं काम नहीं करूँगा। अब ये आपके फर्नीचर में तो लगा नहीं हुआ कि मिस्त्री को बुला के बोले यार ये बदल दे, ये आपके घुटने की हड्डी कट चुकी है और उसमें दस साल से कसा हुआ है। अब अगर आप चाहेंगे कि इसमें पुराना जॉइंट निकाल के नया लगा दे, वो इतना सरल काम नहीं रहेगा। अब पैंसठ के बाद आपका क्या हाल होगा कोई नहीं जानता, क्योंकि जो आपका ऑपरेशन करके पांच लाख दस लाख रुपए ले गया वो पैंसठ की उम्र में आपको मिलने वाला नहीं है। तो ये ऑपरेशन की जल्दी करना बड़ा बेवकूफी है। इसकी जगह पोषण से Nutricharge BJ आपके रक्षा कर सकता है। Nutricharge BJ दर्द घटाने वाली दवाई नहीं है। अगर आप दर्द घटाने वाली दवाइयां खा रहे हैं, उससे घुटना उठना बचने नहीं वाला है, उससे आपका कुछ भी होने वाला नहीं है, उससे आपके घुटने और नष्ट होने वाले हैं, आपके पेट में एसिडिटी होने वाली, ये सब होने वाला है। Nutricharge BJ के अंदर कई चीजें, मैं एक का वर्णन सिर्फ करता हूं जो आपको बाजार में मिलने वाली नहीं है, वो है रोजी पाउडर। विदेशों से आयातित एक जंगली फूल का पाउडर है साहब। ये एक ही तत्व बता दे रहा हूं जो आपके इसके सेशे में भरा है, 800 मिलीग्राम। ये आपको भारत में नहीं मिलता है, न्यूट्रीचार्ज बाहर से लेके आया है विदेश से। और ये रोज हिप पाउडर प्राकृतिक चीज है, कोई दवा नहीं, कोई स्टेरॉइड नहीं, कोई इंजेक्शन नहीं, कोई टीका नहीं, लेकिन ये आपके घुटने की इन्फ्लेमेशन घटा देगा। इन्फ्लेमेशन यानी सूजन, अकड़न घटा देता है, प्राकृतिक तरीके से घटाता है। आप दवा नहीं खा रहे हैं, आप खाइएगा। मैंने पिछले पांच वर्ष से एक भी गोली पेन रिलीफ की नहीं खाई है, नहीं खाई है। आप थोड़ा विश्वास करें, और मुझे तकलीफ थी और इसी तरह घटाई है, जकड़न कम। ये मैंने केवल एक तत्व आपको एक्सप्लेन किया, दूसरा भी बता देता हूं। जो भारत के जितने भी हर्बल स्पेशलिस्ट हैं वो घुटने के जोड़ों के आराम के लिए बॉस्वेलिया का देते हैं पाउडर, चूर्ण, और वो भी इसमें भरपूर है। यानी कि भारत की जो प्राकृतिक थेरेपी है उसका भी सत्व ले लिया और जो विदेशों में प्राप्त हुई जानकारी उसको भी उठा लिया। इसीलिए इतना जबरदस्त प्रोडक्ट बना जिसमें एक है Nutricharge BJ टैबलेट। अब इसमें बहुत सारी चीजें हैं, एक एक का वर्णन आज संभव नहीं है, लेकिन मैं आपको संक्षेप में बताता हूं। ग्लूकोजामिन आपकी घिसी हुई घुटने की जो कार्टिलेज है, जो माँ थी, बाप और बेटे के बीच में से हट गई थी तो मारपीट हो रही थी, वो माँ वापस आ जाती है, माँ वापस आ जा। तो ग्लूकोजामिन यानी कार्टिलेज वापस आ रही है क्योंकि आपने Nutricharge BJ टैबलेट में भरपूर और बेहतरीन क्वालिटी की ग्लूकोजामिन दी, घटिया वाली नहीं। RCM और न्यूट्रीचार्ज घटिया काम नहीं करते हैं। एमएसएम दिया जो आपकी अकड़न कम करे, और वो सारे मिनरल दिए, manganese, copper, vitamin D, boron, और ये देखिए दूसरा इसमें डाला हमने बॉस्वेलिया का तत्व।
तो ये सब मिलके आपके बोस्वेलिया और ग्लूकोजामिन आपकी दर्द दूर करते हैं, आपकी कार्टिलेज की रिपेयर करते हैं। फिर मैं सैशे क्यों खाऊं? टैबलेट में इतनी सारी चीजें हैं, तो सैशे नहीं खाएंगे तो रोज़हिप पाउडर कहाँ से पाएंगे, जो आपकी प्राकृतिक तरीके से आपके जोड़ों की दर्द दूर करता है। मिल्क कैल्शियम जो आपकी हड्डियों की मजबूती के लिए जरूरी है, भरपूर मात्रा में। आप Nutricharge BJ का एक सैशे काट लें और उसे खुशबू लेंगे तो आपको दूध की खुशबू आएगी कि मिल्क कैल्शियम भरपूर मात्रा, ढाई सौ मिलीग्राम कैल्शियम एलिमेंटल कैल्शियम है, इसके लिए भरपूर डालना पड़ता है, तब ढाई सौ।